ओम श्री गनेशा आनमा माइडिया फ्रेंज तो आप सब बहुत अच्छे होगे फ्रेंज आज हम एक फिर से करन्ट फिलिंग्स आफ यूर पार्टनर की रीडिंग के साथ आए हैं जो की बहुत इंटरस्टिंग होने वाली है फ्रेंज इसमें हम देखेंगे कि आपके निकालेंगे जनरल गाइडेंज जो की बहुत इंपॉर्टन होगी यह देखने के लिए कि क्या आपको एक्जाक्ली अप करना चाहिए और उपर वाला आपको क्या बोल रहा है इस पुरी सिचुवेशन में ठीक है सो सबसे पहला तो फ्रेंज यह करेंगे दूसरा मैं आपस चैनल को सबस्क्राइब करें रीडिंग्स को लाइक करें अगर पसंद आती हैं कॉमेंट करके मुझे जरूर बताया करें कि क्या यह रीडिंग आप से रेजोनेट हो रही है या नहीं हो रही है इस से मेरा बहुत क्लारिटी आती है कि क्या यह रीडिंग्स एक्चुली पर कोई चीज नहीं डालनी जितनी रेजोनेट हो उतनी देखें ठीक है तो जल्दी से फ्रेंज रीडिंग को करते हैं स्टार्ट बिना टाइम गवाए ओके आल राइट सो माई डियर लिब्रा यानि के तुला राशी किस एनर्जी में है आपके पार्टनर अभी फिलहाल देखने की कुशिश करेंगे क्या कोई बदलाव आया है उनके अंदर किस तरह की फीलिंग्स रखते हैं वो इस रिष्टे को लेके ठीक है इंटेंशन्स और फिर नेक्स्ट अक्शन क्वीन ओफ कप्स फाइव ओफ सोड्स देखे लिवरा आपकी पार्टनर आपसे प्यार करते हैं इसमें तो कोई शक नहीं है लेकिन वही चीजें आप दोनों के बीच में जो बार-बार तकरार हो रही है बार-बार जो इशूज आते हैं कहीं न कहीं आप भी उनके साथ एक ऐसे जगड़े में फस जाते हैं बार-बार जो उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं है वो नहीं समझ पाते कि क्यों आप बार-बार उनको उन चीजों के लिए फसा देते हैं कहीं न कहीं आप गुसा करते हैं कहीं न कहीं अगर लिबरा ये चाहते हो आप जैसे जनरली उनसे कभी लड़े या कोई बात बोली तो आपका पार्टनर भी आपको वही करता है और उन्हें भी यही लगता है कि जरा सा अगर वो नराज हो जाते हैं या कोई बात हो जाती है तो आप उनके साथ वो करते हैं तो आप दोनों में जो यह एक लगातार एक युद्ध जो छिड़ा रहता है और फिर उस युद्ध में सबसे बड़ी बात यह है कि आप इतना चाहते हैं उन्हें वो भी आपको चाहते हैं फिर वही चीज़े जब बार बार होती हैं एक सरकल एक साइकल में आप दोनों फस जाते हैं उससे वो बाहर नहीं आ पारे वो बहुत चिंता जनक यानि कि बहुत इशू है उनकी लाइफ में फिलहाल वो शायद ऐसे हो रहे हैं कि शायद भगवान ही हम दोनों को लड़ा रहा है या मैं नहीं संभाल पा रहा है या पता नहीं क्या ऐसी तकलीफ हो रही है हम दोनों के बीच में इन चीज़ों में बहुत उलजहे हुए है डरते हैं भविशे को लेकर सोच नहीं पाते भविशे मेने क्या करना चाहिए क्या effort लेना चाहिए क्या आपके पास माफी भी नहीं मांगने आना चाहते जुकना भी नहीं चाहते ऐसा भी दिख रहा है क्या है उनकी intentions इस रिश्टे को लेके The fool, seven of wands, temperance देखे फिलहाल तो मुझे जहां तक लग रहा है Libra की उनका जो main focus है वो खुद पर ही है उनका main focus यह है कि कैसे वो अपनी energies को balance करें खुद को कैसे normalize करें क्योंकि अगर वो आपको मनाने भी आते हैं तो भी कैसे खुद को समझा कर आपके पास आए और अगर वो इस relationship को नहीं भी चलाना चाहते आगे और एक new beginning भी करना चाहते है तो अपनी mind को, अपनी body को, अपनी energies को अपने आसपास के जो college जो उन्होंने चाहे आपने मिल कर दोनोंने बनाए या इनकी वज़ा से जादा बने उसको कैसे clear करें जैसे कहते हैं, clear your energy अपने आसपास पहले सफाई करो फिर बाद में दूसरे को बोलना तो फिलहाल ये अपने आसपास की mind को अपनी relationship में अपने mind को पहले साफ कर रहे है ताकि तब ही आपके पास आएंगे कि अपनी बातों को clear करेंगे ये तो मुझे इनकी current feelings and intentions दिख रही है अब हम देखेंगे इनके क्या कोई action होंगे आपके लिए तो उसके लिए मैं देखती हूँ क्या है उससे पहले अगर आपको ये reading अभी तक पसंद आई है तो प्लीज इससे like करें चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें ताकि मेरी कोई भी वीडियो जब आप तक आए तो आपको notification ज़रूर आए ठीक है तो क्या है next action आपके partner का देखें टेंपरेंस का का काड यहां भी आया जो कि इनकी intentions में भी था seven of wands again दूसरे deck से भी वही cards आ रहे हैं इनके the devil yes and five of pentacles देखें मुझे लग रहा है आप लोग मेंसे काफी सारे लिबरा आपके partner आपसे दोर है किसी reason से आप दूनों का no contact चल रहा है आप दूनों एक दूसरे से बिलकुल बात नहीं कर पा रहे और एक negative energy बनी हुई आप दूनों के बीच में फिलहाल आपके partner जो हैं जो आपसे दूर होने की वज़े से बहुत जादा negative हो चुके हैं फिलहाल के लिए वो पुरानी चीजों को बार बार सोच रहे हैं और जो मैंने आपको पहले भी कहा कि अभी उनका पूरा focus सिरफ यही है कि कैसे वो अपनी energy को clear करें कैसे वो अपने mind को clear करें ताकि आगे का वो जो plan उनको बनाना है कि किस तरह से उनने आगे बढ़ना है वो एक path उनकी लिए बने उनको नहीं समझ में आ रहा वो path clear नहीं हो रहा path नहीं बना पारे और उन्हें बिल्कुल clarity नहीं आ रही इसलिए वो आपके पास नहीं आ पारे हैं नहीं आपको contact कर पारे हैं ठीक है तो यह मुझे आपके partner की energies दिख रही है आपके लिए क्या है divine की guidance लिब्रा लिब्रा राशी के लिए हम divine की guidance लेंगे देखेंगे क्या बोलना चाहते हैं divine उनको so divine आपको कहते है purify your throat chakra यानि के आप कोई भी बात किसी से बोलने से पहले लिब्रा थोड़ा सोच के बोले हो सकता आप उसका भला चाहते हैं उसका अच्छा चाहते हैं पर देखें कुछ चीजें जाने अन जाने आपके मुद से ऐसे इस टाइम stressful mind से निकल रही है जो सामने वाले के दिल तक पहुँच रही है be very mindful attentive हो कर रही है चाहे वो कोई सी भी जगा है professional है या personal है अपनी चीजों का ध्यान रखें ठीक है next guidance is cross road so life में अगर आप एक ऐसे path पे खड़े हो गए है जहां पर dead end आ गया है तो देखें मानते हैं कि एक dead end आ गया है आपके जिंदगी में लेकिन एक तरह से अगर आप देखें तो भवान ने आपको options दिये हैं choices दिये हैं कि अब आपको जिंदगी में क्या करना है समझ रहे हैं वो आपको empower कर रहे हैं आपको लबता होगा अरे मेरी life में एक ऐसा दो रहा आगया मैं first किया बट ये दो रहा नहीं है आपको आगे बढ़ने के लिए एक मौका मिल रहा है कुछ चूज करने का मौका मिल रहा है ठीक है so friends my dear ये है आपकी reading and I hope आपको बहुत clarity मिली हो ऐसा है तो please reading को like करें channel को subscribe करें personal reading के लिए number उपर है आप please मुझे contact कर सकते हैं मैं अगले reading में आपको मिलूँगी तब तक के लिए bye friends कर दो